नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बंगाल में आठ चरणों में मतदान, 27 मार्च से 29 अप्रैल तक वोट। पश्चिम बंगाल में 27 मार्च से 29 अप्रैल के बीच आठ चरणों में 27 मार्च, 1 अप्रैल, 6 अप्रैल, 10 अप्रैल, 17 अप्रैल, 22 अप्रैल, 26 अप्रैल और 29 अप्रैल में मतदान कराए जाएंगे। वहीं 2 मई को मतगणना होगी और सभी दो सौ चौरानवे विधानसभा सीटों के परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। बता दें, बंगाल में कुल दो सौ चौरानवे विधानसभा सीट हैं। इनमें अड़सठ अनुसूचित जाति और 16 अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। विधानसभा का कार्यकाल 30 मई 2021 को खत्म हो रहा है। मौसम विभाग के अनुसार शनिवार को न्यूनतम तापमान 16 डिग्री व अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस होने की संभावना है। वहीं भारतीय मौसम विभाग के अनुसार अगले एक सप्ताह में सबसे गर्म दिन 1 मार्च को रहेगा। वहीं 1 मार्च को न्यूनतम तापमान 19 डिग्री व अधिकतम तापमान 37 डिग्री होने की संभावना है। बता दें, शहर के तापमान में लगातार वृद्धि होने की वजह से गर्म जैसा एहसास होने लगा है। सुबह से ही कड़ी धूप नजर आ रही है। लोगों ने अब गर्म कपड़ा पहनना छोड़ दिया है। बेरोजगारी भत्ता पर योजना प्राधिकृत समिति की मंजूरी। राज्य के बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता देने की योजना पर विकास आयुक्त की अध्यक्षता वाली योजना प्राधिकृत समिति की मंजूरी मिल गई है। बता दें, योजना प्राधिकृत समिति की स्वीकृति के बाद अब इस पर राज्य मंत्रिपरिषद की स्वीकृति ली जाएगी। मंत्रिपरिषद की अगली बैठक में इस प्रस्ताव को रखा जाएगा। बता दें, योजना प्राधिकृत समिति ने श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग के जिस प्रस्ताव पर अपनी स्वीकृति प्रदान की है, उसके अनुसार तकनीकी शिक्षा प्राप्त बेरोजगारों को इस योजना का लाभ मिलेगा। इसके तहत आईटीआई, इंजीनियरिंग, पॉलिटेक्निक, वोकेशनल एवं अन्य तकनीकी योग्यता रखने वाले बेरोजगारों को पाँच हजार रुपये वार्षिक बेरोजगारी भत्ते के रूप में दिए जाएंगे। हाई स्कूलों में वरीयतम स्नातकोत्तर प्रशिक्षित को ही मिलेगा प्रधानाध्यापक का प्रभार। राज्य के हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक के पद रिक्त होने पर वरीयतम स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों को ही प्रधानाध्यापक का प्रभार मिलेगा। बता दें, विशेष परिस्थिति में ही अन्य को प्रभार दिया जा सकेगा। साथ ही प्रधानाध्यापक का प्रभार उन शिक्षकों को ही दिया जाएगा जिनके पास न्यूनतम पाँच साल कार्य करने का अनुभव हो। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने पहली बार हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक के पद रिक्त रहने पर प्रभार में दूसरे शिक्षकों को प्रधानाध्यापक बनाने के लिए मापदंड तय किया है। इससे पहले जिला शिक्षा पदाधिकारियों द्वारा मन मांगे ढंग से शिक्षकों को प्रधानाध्यापक का प्रभार दिया जाता था, जिसके अक्सर विवाद होता था। अब इस पर रोक लगेगी। भारत बंद का झारखंड में आंशिक असर। वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी के प्रावधानों में नए संशोधन को रद्द करने और समीक्षा की मांग को लेकर व्यापारिक संगठन federation of all India traders ने शुक्रवार को भारत बंद का आह्वान का झारखंड में आंशिक असर देखने को मिला। कैट के आग्रह पर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने बंद का समर्थन करते हुए माल ढुलाई, लोडिंग एवं अनलोडिंग का काम ठप रखा।
गुमला हत्याकांड में 80 ग्रामीणों ने मिलकर हत्याकांड को अंजाम देने का लिया था निर्णय। गुमला के कामडारा के बुरुहातू गांव के फुटबॉल मैदान में बैठक कर 23 फरवरी को 70 से 80 ग्रामीणों ने मिलकर निकोदिन टोपनो व उसकी पत्नी की हत्या करने का निर्णय लिया था। बता दें, हत्या करने के लिए आठ लोगों का नाम बैठक में ही तय किया गया था, जो रात में एक स्थान पर पहुंचे और सभी ने मिलकर हत्याकांड को अंजाम दिया। इस मामले में पुलिस ने लोगों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि वहीं कुछ अन्य सहयोगियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। सी टेट रिजल्ट जारी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने सी टेट परीक्षा के नतीजे शुक्रवार को घोषित कर दिए हैं। बता दें, सी टेट रिजल्ट का इंतजार कर रहे विद्यार्थी अब नतीजे परीक्षा portal C TET dot N I C dot in पर देख सकते हैं। सी टेट की परीक्षा इकतीस जनवरी को आयोजित की गई थी। राज्यपाल के अभिभाषण के साथ बजट सत्र शुरू। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो गया है। इससे पहले राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने अपने 44 मिनट के अभिभाषण में सरकार के योजनाओं व कार्यों की तारीफ की। उन्होंने कहा कि सरकार ने जनहित में कई कार्य किए हैं, इसकी हर जगह प्रशंसा हो रही है। सरकार का मूल मंत्र विकास है। सभी वर्गों को विकास की मुख्य धारा से जोड़ा है। सबकी सहभागिता विकास में सुनिश्चित की जा रही है। सभी क्षेत्रों पर सरकार का फोकस है। बता दें, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यकों पर खास फोकस है। राज्यपाल ने कहा कि भ्रष्टाचार पर सरकार की जीरो टॉलरेंस नीति है। आंदोलनकारियों को शिक्षा के क्षेत्र में भी मिले आरक्षण। राजेंद्र प्रसाद। झारखंड आंदोलनकारी सह मूलवासी सदान मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद ने हेमंत सरकार द्वारा आंदोलनकारियों को तृतीय और चतुर्थ वर्ग की नौकरी में पाँच प्रतिशत आरक्षण देने के निर्णय का स्वागत किया है। प्रसाद ने कहा है कि झारखंड आंदोलनकारियों को हर क्षेत्र में सम्मान मिलना चाहिए। झारखंड आंदोलनकारियों को शिक्षा के क्षेत्र में भी आरक्षण मिलना चाहिए। उन्होंने कहा कि प्राइवेट स्कूल हो या सरकारी स्कूल या फिर कॉलेज, नामांकन में आंदोलनकारी के बच्चों को आरक्षण मिलना चाहिए। भारत में सोलह हजार उन्नीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख छप्पन हजार नौ सौ सत्तर है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस एक लाख छप्पन हजार चार सौ तेरह है।